दोस्तों एक वीडियो सामने आया है जिसमें राखि सावंत की मुलाकात जीनत अमान से हुए दुबई में और तभी उन्हों ने यह वीडियो अपने फैंस के साथ अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट कर दिया और यह वीडियो लोगों ने खुब पसंद किया साथे राखि सावंत ने इस वीडियो में गाना गाते हुए भी नजर आई जिस गाने का नाम था लैला मैलैला और यह जीनत अमान का काफी फेमस गाना है जिसे राखि सावंत ने जीनत अमान के साथ गाती हुई नजर आई और इस वीडियो को भी लोग फिलहाल तो ज़्याद जैसे कि आप सब में मितुन चक्रवर्ति के एक्टिंग करती हुई राखिसावंद का यह वीडियो हमारे पिछली वीडियो में देख भी लिया होगा, लेकिन उसके पहले का ये वीडियो जिसमें वो जीनत अमान के साथ नजर आ रही है, ये वीडियो भी कम नहीं है, और इसमें भी वो जीनत अमान की एक्टिंग करती हुई और उनके गाने पर डांस करती हुई नजर आ रही है, लेकिन सबसे यदा वाइरल हुआ पादमनी कोलापुरी और राखि सावंत का यह वीडियो जिसमें वो प्यार जोगता नहें फिल्म में फिल्माया गया गाना तुमसे मिलकर ना जाने क्यों और भी कुछ यादाता है गाने को गाती हुई नजर आ रही है एक बार आप इसी वीडियो में ये वीडियो देख लेजी तो देखा अपने राखि सावंत कुछ इस अंदाज में मिथुन चकरवर्थी की एक्टिंग करती हुई उनके मीमेगरी करती हुई दिखाई दे रही है पदमनी कोलापुरी के साथ आपको बता दे कि पदमनी कोलापुरी अपने जमाने की एक बहतरी नेक्टर से हैं वहीं मिथुन चकरवर्थी भी अपने संने से लेकर आज तक बॉली वुट पर राज़ करते हुए दिखाई दे रहे हैं और उनके हर एक फिल्म हर एक गाने सूपर हिठी गए हैं जिसे पदमनी कोलापुरी के साथ राखी सावंत ने इस वीडियो द्वारा हम सब को एक बार फिर से रुबरू कराया है फिलाल आप इस वीडियो को कितना पसंद कर रहे हैं अपनी राखी सावंत और जीनत अमान का ये वीडियो भी आपको कैसा लगा है अपनी राखी सावंत बॉली विट इंडाइनमेंट की एक कुईन कहे जाती हैं जिनकी तीखे बयान और काफी एनोखे अंदाज हरकतों द् कि बधिये हैं उने छोटते हैं